नमस्कार, Swaraj Abhiyan प्रेस विज्ञप्ति, दिनांक 2 दिसंबर 2015। Swaraj Abhiyan के शांतिपूर्ण कार्यकर्ताओं को जबरन डिटेन किया। विधानसभा के चीफ व्हिप जगदीप सिंह ने कार्यकर्ताओं को धमकी दी। Swaraj Abhiyan के कुछ कार्यकर्ताओं ने आम आदमी पार्टी के विधायकों को रामलीला मैदान की मिट्टी और जन लोकपाल आंदोलन की याद दिलाई। विधानसभा अध्यक्ष ने शांतिपूर्ण कार्यकर्ताओं को जबरन डिटेन किया। झूठे आरोप लगाते हुए पुलिस कार्रवाई के निर्देश दिए। सदन के चीफ व्हिप जगदीप सिंह ने कार्यकर्ताओं को धमकी दी और कहा, तुम्हारे योगेंद्र यादव को घर में घुसकर मारेंगे। शाम को Swaraj Abhiyan के कुछ कार्यकर्ताओं ने विधानसभा के बाहर विधायकों को रामलीला मैदान की मिट्टी की याद दिलाते हुए एक ज्ञापन सौंपा। कई विधायकों ने ज्ञापन स्वीकार किया। इसी दौरान विधानसभा अध्यक्ष के इशारे पर इन्हें जबरन डिटेन कर लिया और झूठे आरोप लगाने लगे कि Swaraj Abhiyan के कार्यकर्ता विधायकों पर मिट्टी फेंक रहे थे। इतना ही नहीं, आम आदमी पार्टी के मैनेजर्स ने मौके पर मौजूद एबीपी न्यूज के रिपोर्टर से भी बदतमीजी की। अंतिम खबर आने तक Swaraj Abhiyan के कार्यकर्ताओं को रिहा नहीं किया गया था। भ्रष्टाचार के खिलाफ रामलीला मैदान की मिट्टी में तप कर तैयार हुआ जनलोकपाल बिल के रूप में एक राष्ट्रव्यापी आशा को बचाने के लिए संघर्षरत Swaraj Abhiyan के कार्यकर्ताओं ने आज उसी रामलीला मैदान की मिट्टी को एक ज्ञापन के साथ India अगेंस्ट करप्शन के समय के साथी कार्यकर्ता व वर्तमान आपके कुछ विधायकों को दिया। Swaraj Abhiyan ने विधायकों से अपील किया है कि वे रामलीला मैदान वाले जनलोकपाल के सिद्धांतों वाला ही जनलोकपाल दिल्ली विधानसभा से पास होने दें। उनसे अपील किया कि वे पार्टी के इस भावात्मक व महत्वपूर्ण मुद्दे पर व्हिप न जारी करने की अपील करें व अपने अंतरात्मा की आवाज पर स्वतंत्र रूप से इस मुद्दे पर वोटिंग करें। लेकिन अफसोस की सत्ता की नशे में चूर आम आदमी पार्टी का मनमाना अलोकतांत्रिक बर्ताव चिंता का विषय है। Swaraj Abhiyan हर ऐसी कोशिशों के बावजूद अपना स्वतंत्र लोकपाल के लिए संघर्ष जारी रखेगा। जय हिंद, Swaraj Abhiyan मीडिया।